दुनिया के कई देशों में प्रसित हिंदू मंदिर है एक ऐसा देश है जहां दुनिया का सबसे बड़ा हिंदू मंदिर और सबसे बड़ा धार्मिक इसमारक है लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी वहाँ पर कोई हिंदू नहीं है इस देश के जंडे का चीन भी हिंदू का एक मंदिर है हिंदू धरम दुनिया का एक मातर ऐसा धरम है जो सबसे प्राचीन है माने जाता है कि हिंदू धरम 12,000 साल से भी पुराना है हिंदू धरम में मूर्ति पूजा और ध्यान का विशेश महत्व है इस बात के कई सबूत है कि दुनिए के कई देशों में पहले सनातम दरम ही था अंकोरवट मन्दिर दुनिया का सबसे बड़ा हिंदू मंदिर है इसके अलावा यह विश्व का सबसे बड़ा धारमिक इसमारक भी है यह कंबोड़्य देश के अंकोर में स्थित है अंकोर सिम्रिप शहर में मीकांग नदी के किनारे स्थित है यह सेक्रो वर्गमील में फैला है यह भगवान विशुलो का मंदिर है यहाँ पर पहले के शाशकों ने बड़े बड़े भगवान शिप के मंदिरों का निर्मान करवाया था इसका पुराना नाम यशुत पूर था राजसुर्य वर्मन दिवत्रिय के शाशनकाल 1112 से 1153 इस्वी में इस मंदिर का निर्मान हुआ था इस मंदिर के चित्र को कमबोडिय के राष्टे धोज में चापा गया है दुनिया के स्वसे परसित प्रेटलों श्थलों में यह शामिल है और युनेसको की विश्व धरोर में भी यह मंदिर शामिल है कमबोडिय में दुनिया का स्वसे बड़ा हिंदू मंदिर तो है लेकिन वहां कोई हिंदू क्यों नहीं है इतियास के मुताबिक यहां लोगों ने दूसरे धर्मों को अपना लिया है वर्तमान में इस देश में गिंदे के हिंदू बचे हैं लेकिन दुनिया का सुसे बड़ा हिंदू मंदिर इसी देश में है दक्षिन पूर्व एशिया का एक परमुख देश है कमबोडिया और यहां की जनसे के करीब एक करोट सत्तर लाग है इस देशिया में पहले भी पांच हजार से लेकर एक हजार वर्स तक के पुराने मंदिरों की खोच की गई है इन रिसर्च में भारत की प्राचीन वेवशाली संस्कृती की जलक दिखाई दे रही है विज्ञाने को न यहास विकार किया कि हजारों साल में समुदर का जलस्तर करीब 500 मीटर तक बड़ा है इससे यह साबित हुआ कि राम सेतु द्वारी का नगरी जैसे स्थान आज भी मौजूद है और इन से जुड़ें पात्र भी सच है बताय जाता है कि सालों पहले कमबोडिया में हिंदु धरम था पहले इसका संस्क्रित नाम कमबूज या कमबोज था कमबोज की प्राचिन कताओं के मताबिक उपनिवेश की नीव आरे देश के राजा कमबू ने रखी थी भगवान शिर्व की प्रेंड़ना से राजा कमबू कमबोज देशाय उन्होंने यहां की नाग जाती के राजा की मरसे इस जंगली मरुस्थल पर राजे बसाया नागराज की अद्बूज जादूगरी से मरुस्थल हरे भरे सुन्दर परदेश में बदल गया था कताओं के मताबिक कमबू ने नागराज की कन्या से शादी कर लिए और कमबूज राजबंच की नीव डाली थी लेकिन यहाँ पर विद्येशू की नेजर पड़ी और उन्होंने यहाँ रहने वाले हिंदू लोगों का कलवार के दंबर धरम परिवर्तन करवा दिया यहाँ के लोग अभी भी दिल से खुद को ही हिंदू ही मानते हैं एसरी वीडियो के लिए वीडियो को लाइक शेयर चैनल को स्बस्क्राइब जरूर करें धन्याबाद